इस साल की शुलवात से ही E.D. बहुत ही चर्चा में दिखी है अब वो आम आदमी पार्टी से जुड़े स्कैम की बात हो या फिर T.M.C. से जुड़े स्कैम की हर जगा बस E.D. का ही नाम चाया हुआ है इन्ही सब के बीच ये ऐलिगेशन भी E.D. के उपर हमेशा लगती रहत है कि वे यूनियन के इशारों पर काम करते हैं इसलिए भी क्योंकि आए दिन बीजेपी अपोजेशन स्टेट्स में E.D. ज्यादा आक्टिव नजर आती है कई मौकों पर यूनियन और सॉलिसिटर जेनरल तुशार मैता दोनों नहीं ये बात कही है कि सेंटरल एजेंसी सच E.D. और C.B. यूनियन के अंडर नहीं है पर लोग ये बात मानने को त्यार नहीं है लोगों से ज्यादा अपोजेशन पार्टी ये एकसेप नहीं कर सकती वो भी तब जब उन्होंने E.D. और C.B. को अपोजेशन पार्टी स्टीट्स में इतना आक्टिव देखा भी है और इसी कीस में अपोजिंग साइट से मौजूद होकर सॉलिसिटे जनरल तुशार मैता और सीनर अड़ोकेट कापिल सिबल के बीच इतने हीटेड आग्यूमेंस मिले हैं कि आप क्या खुद सुप्रीम कोट चौक गई थी क्या है ये पूरा मामला और सुप्रीम कोट ने एडी के पावस पर क्या फैसला लेने का विचार किया है इस वीडियो में हम देखेंगे तो मामला शुरू होता है एडी के एक ओफिसर अंकित तिवारी के तमिलनाडू में अरेस्ट होने से जिन पर ये इल्जाम लगा था कि उन्हें रंगे हाथो ब्राइब लेते हुए पकरा गया है बेल की मांग करते हुए तिवारी मदरास हाई कोट तो पहुचे पर उधर भ एडी को और कोई नहीं बलकि सॉलिसिटर जेनरल तुशार मैता रिप्रिजेंट कर रहे थे स्जी की ये मांग थी कि एडी ऑफिसर अंकित तिवारी की अलेश ब्राइबरी का मामला तमिलनाडू डिरेक्टरिट अफ विजिलन्स अंड अंटी करप्शन से उठा कर सेंट्रल Bureau of Investigation को ट्रांसफर करना चाहिए SG ने इस पॉइंट पर बेंच को क्लारिफाई भी किया कि वे इस मामले में अक्यूस्ट अफिसर को सपोर्ट नहीं कर रहें पर बस चाहते हैं कि एक फेर और प्रॉपर Investigation इस मामले में हो जो उन्हें उमीद नहीं है कि तमिलनाडू सरकार होने देगी वही ये सुनकर तमिलनाडू सरकार की ओर से मौजूद सीनर अड़ोकेट कपल सिबल बहुत ही गुस्सा हो गए और इधर से जो जगडों का सिलसिला शुरू हुआ है वो सुप्रीम कोट बेंच के ओर्डर देने की बाद भी खतम नहीं हुआ है जी हाँ आपने सही सुना सिबल ने अपने आर्गुमेंट रखते हुए कहा कि ED द्वारा ऐसे एक स्टीट गवर्मेंट के इन्वेस्टिगेशन को चैलेंज करना बहुत ही खतरनाक है इसलिए भी क्योंकि ED जो एक सेंडरल एजेंसी है और एक स्टीट एजेंसी पर उंगली उठाएगी तो उससे इंडिया के फेडरल स्ट्रक्चर पर बहुत ही खराब असर पड़ेगा हाला कि सीनियर अड़ोकेट कपिल सिबल की ये कहनी की देरी ही थी कि बस SG तुशार महता ने उन पे उल्टावार करते हुए कहा हाला कि SG महता यहां रुके ही नहीं उन्होंने आगे जाकर तमिल नादू स्टीट को खुब फटकारा ये कहते हुए कि उन्होंने एडी आफिसर के अगेंस्ट केस इसलिए भी किया है क्योंकि एडी तमिल नादू के कई मिनिस्टर्स पर मनी लॉंडरिंग और माइनिंग के केसिस के तहर जाज कर रही है SG महता का ये समेशन सुनकर सिबर शान नहीं बैटे और उल्टा एडी पर उंगली उठा दी कि उनके सारे केसिस और इन्विस्टिगेशन सी फ्लॉड है दोनों कांसल के बीच इतनी बढ़ती लडाई पर सुप्रीम कोट बेंच ने कहा कि इन के इन्विस्टिगेशन का मामला एक फेर और ट्रांस्परेंट तरीके से हो जस्टिस विश्वनातन ने तर्ग दिया The larger issue of best practices considering the federal nature of the country. We will evolve a mechanism. You should sit together and give suggestions. Senior Advocate कपल सिब्बल ने जस्टिस विश्वनातन की बात से अग्री तो किया ही पर उन्होंने फिर से ED पर हमला बोल दिया ये कहते हुए कि वे इंडिया के federal structure को बरबात करना चाहते हैं. आपको बता दे कि इस case की hearing के दोरांग जस्टिस सूरेकान ने मदरास हाई कोट के उस order क को भी refer किया है जिसमें उन्होंने ED officer अंकित तिवारी की case में CBI की जात से सक्ट मना कर दिया था. जिसकी वज़ा से Supreme Court के मन में भी शंका बैठी हुई है. जस्टिस सूरेकान stated, the way the PIL was filed, the way the High Court entertained it and passed the order, we don't want to comment on it now. But there is something which can be said about both sides. Better you come up with solutions, otherwise we will find out. The matter needs to be probed in a transparent manner. हालग कि आपको बता दे कि Solicitor General और सिबल के बीच की लड़ाई अभी तक थमी नहीं थी. सिबल ने ED को target करते हुए फिर से कहा कि वे सिर्फ कुछ states में ही इतने active क्यों नजर आते हैं. इधर सिबल ये कहना चाह रहे थे कि ED सिर्फ BJP opposition state को ही target करती है और जैसा कि आपको है तमिलनाडू में DMK party मौजूद है जिससे आए दिन BJP का जगडा होते रहता है. इस मामले में पलटवार करते हुए Solicitor General ने कहा कि सिबल वापस से matter को political कर रहे हैं और वहीं तमिलनाडू state पे हमला बोलते हुए Solicitor General ने ये भी कहा कि state agency दे तिवारी के खिलाफ investigation के नाम प ED offices को raid करके irrelevant case files उठाए हैं जो कि उन cases से जुडा था जो ED तमिलनाडू के ministers के खिलाफ चला रही है. इस पॉइंट पर Justice Vishwanathan ने वापस से कहा कि एक अच्छे method की सक्त जरूरत दिखाई दे रही है and stated There has to be a mechanism where when a central agency, particularly when the ruling party is different between the center and the state, something has to be evolved so that while genuine cases don't go scot-free, merely because it is being handled by the central agency, at the same time there is no malafide witch hunting. SG Mehta ने justice की बात से अग्री तो किया ही पर उन्होंने वापस से तमिलनाडू पुलीस पर हमला बोला कि वे ED के साथ F.I.R. शेर ही नहीं कर रहे हैं, Solicitor General stated The Tamil Nadu Police website relating to F.I.R.s was blocked under the orders of the competent authority और ये भी कहा कि Judges चाहे तो खुद ये बात चेक भी कर सकते हैं हाला कि सिबल ने इसका पलट जवाब देते हुए कहा कि क्या ED ने दूसरे किसी स्टीट में कभी F.I.R. मांगा भी है सिबल की बात को काटते हुए Justice सूरेकान ने सिबल से सवाल किया Mr. Sibyl, aren't the F.I.R. supposed to be uploaded on the website? Why the secrecy? इस सवाल को और extend करते हुए Justice सूरेकान ने सिबल से ये भी पूचा If you have registered an F.I.R. against a public servant for corruption और illegal mining or disproportionate assets What is the state propriety to say that we will not permit further investigation by the ED? इदर अब Sibyl शांत कहा रहने वाले थे और ED पर attack करते हुए बूला ED investigation can happen only if there are proceeds of crime and there are attempts to convert the proceeds of crime into legitimate money Money laundering is the offense, not the proceeds of crime So how are the ED entitled to investigate without prima facie money laundering? Sibyl ने bench को आगे ये भी बताया कि ED जिस cases की F.I.R. मांग रही है वो illegal mining से जुड़ा है जो PMLA के तहत schedule offense नहीं है इस point पर Tamil Nadu के additional advocate जनरल अमित आनन तिवारी ने Supreme Court bench को बताया कि मदरास High Court ने ED Simmons पस टेल अदाया था जिसके through way district characters को sand mining cases में बुला रहे थे इन सब के बीच Supreme Court bench बार बार बोलते रही कि इस मामले में एक mechanism involve करने की जरूरत है और Justice Kant ने कहा Justice Vishwanathan ने यहां add करते हुए कहा कि दोनों counsel भी चाहे तो suggestions दे सकते हैं इस point पर SG ने bench को कहा जिसका जवाब देते हुए Justice Vishwanathan ने कहा यहां पर SG ने उस मौकी की बात कही जब Bengal police officers ने CBI के officers को arrest कर लिया था और Bengal की CM आराम से CBI office में घुज गई थी इसी point पर जोर देते वे Justice Vishwanathan ने कहा That is why there has to be some kind of mechanism which should screen before action is set out हाला कि SG ने यहां कहा कि ऐसे मामलों से deal करने के लिए statutory provisions है इस पर भी सिबल ने तुरन जवाब देते हुए कहा कि यह statutory provisions ED को ही powerful बनाती है SG ने फिर सिबल को याद दिलाया कि यह provisions Supreme Court द्वारा अपहड किये गए है इस case में Supreme Court ने Tamil Nadu सरकार को एक notice issue करते हुए दो हफतों का time दिया है reply file करने के लिए The Supreme Court has also directed the Tamil Nadu Directorate of Vigilance and anti-corruption to not proceed with the investigation against Tiwari in the meantime and to share with the court all materials collected so far in the case आपको लगेगा कि अन्थ में अब तो SG और सिबल शान्थ हो जाएंगे पर ऐसा कुछ नहीं हुआ सिबल ने Supreme Court के order के बाद SG से पूछी दिया कि ED दूसरे states में ministers के खिलाफ action क्यों नहीं लेती है जैसे UP और Assam जहां BJP party की सरकार है सिबल asked No ECIR for sand mining in other states What about UP? जिसका जवाब देते हुए SG ने कहा I cannot, state should not protect accused ministers सिबल ने फिर से उन्हें टोकते हुए कहा जिस पे अपनी आवाज उची करते हुए SG ने कहा Again it is political He forgets he is not in a rally सिबल ने घुसे में इसका जवाब दिया He always shouts to try and control the court और courtroom से बाहर चले गए अब देखते हैं इस मामले में तमिलनाटू सरकार की क्या राय रहती है इसनी उसे जुड़े रहने के लिए की falling law चक्रा